नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है we are beautiful by Natasha. आज की वीडियो में लेके आई हूँ मैं आपके लिए फाइव ऐसे नुकसान जो कि आपको slate pencil खाने से होने वाले हैं। ये बहुत कॉमन सी चीज़ है, आप जानते ही होंगे कि slate pencil अगर आप खाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपको नुकसान दे सकती है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जो कि लोगों को नहीं पता होता। इसके नुकसान दो तरीके से हो सकते हैं। एक तो आपके जो आपको इंस्टेंटली दिखने लगते हैं, यानी कि जैसे कि आप खाते हैं तो तभी आपको दिखना शुरू हो जाते हैं कुछ समय के बाद में, और कुछ ऐसे होते हैं जो कि आपके खाने के पाँच महीने बाद, छः महीने बाद या फिर किसी को एक दो महीने बाद भी दिखने लगते हैं, और वो काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होते हैं और काफ़ी ज़्यादा वो टाइम तक चलने वाले होते हैं, यानी कि वो जल्दी ख़त्म होने वाले नहीं होते। तो आज की वीडियो में मैं ऐसे आपको इसके पांच नुकसान बताने वाली हूँ जो कि आपको टाइम के साथ दिखेंगे, यानी कि थोड़े टाइम के बाद दिखेंगे, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा हार्मफुल होते हैं और आपको बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो भी slate pencil Lover है, मुझे पता है यहाँ पे आके बहुत ज़्यादा गुस्सा आने वाले हैं कि हमें तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, ये नहीं पड़ता, वो नहीं पड़ता, बट ये नॉलेज उनके लिए है जो ये नॉलेज लेना चाहते हैं। जो सबसे पहले इसका नुकसान होता है वो होता है मुंह में अल्सर। जी हाँ, मुंह में अल्सर इसकी वजह से हो जाता है। Slate pencil जो होती है आपके इस तरीके के पदार्थों से बनी हुई होती है जो कि आपके जीभ के लिए बहुत ज़्यादा बुरी होती है। इसकी वजह से कई बार आपको मुंह में अल्सर की, मुंह के अंदर छालों की शिकायत रहने लगती है। कहीं पर भी मुंह में ऐसा छाला पड़ जाता है जिसको निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो ये सब चीज़ें इसी की वजह से होती हैं। दूसरी आती है अपच की समस्या। ये एक ऐसी समस्या है जो कि लोगों को लगता होगा अरे यार गैस बनना, एसिडिटी बनना तो नॉर्मल सी चीज़ है, लेकिन ये नॉर्मल नहीं होती। जब आप slate pencil बहुत ज़्यादा खाते हैं और आपके पेट में जाकर जम जाती है, टाइम के साथ में खाते रहेंगे वो अंदर जाके जमती रहेंगी, तो वो क्या होती है आपके डाइजेशन सिस्टम को ख़राब कर देती है, जिसकी वजह से आपको गैस की, एसिडिटी की इस तरीके की समस्या आने लगती है। पेट में अल्सर, जी हाँ, मेरे पास में कुछ ऐसे जो है क्वेरीज भी आई थी कि मैम ये पेट में क्या कुछ ऐसा कर सकता है जिससे हमें अल्सर की शिकायत होने लगती है। जी बिल्कुल कर सकते हैं। इसका जो पदार्थ होता है यानी कि slate pencil होती है, बिल्कुल भी डाइजेस्ट करने वाली चीज़ नहीं होती है। ये टाइम के साथ साथ में आपके शरीर में जम जाती है, जिससे अल्सर की समस्या पैदा हो जाती है। नेक्स्ट आता है आपका पथरी। ये एक कॉमन सी समस्या है जो उसकी मोस्टली सभी को पता होता है कि इस तरीके की चीज़ खाने से पथरी आपके पेट में हो जाती है।
फिफ्थ आता है दमा, सांस लेने में दिक्कत। ये काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम होने लगती है जब आप slate pencil खाते हैं। इसकी जो डस्ट होती है वो आपके गले में जम जाती है, जिसके साथ में टाइम के साथ साथ में आपको दमे की शिकायत हो जाती है, सांस लेने में दिक्कत हो जाती है। तो अगर आप भी सोच रहे हैं कि आपके साथ में ऐसी कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो आपको याद करना होगा कि क्या पहले आपने कभी slate pencil वगैरह कुछ ऐसी चीज़ें खाई थी, कंटिन्यूसली बहुत ज़्यादा मात्रा में खाई थी, भले ही अभी छोड़ दी हो, तो आपको इस वजह से आपको ध्यान रखना पड़ेगा। छोड़ने के बाद भी ये समस्या हो सकती है, क्योंकि जब तक वो आपके पेट में जमी रहेगी तब तक आपको ये समस्या होने की ज़्यादा चांसेस रहते हैं। यही था अभी की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.